नमस्ते बच्चों, आज हम हिंदी पढ़ेंगे। सभी बच्चे अपनी पाठ्य पुस्तक वाटिका निकालेंगे और अपनी वाटिका पुस्तक का आज हम पाठ ग्यारह पानी पढ़ने वाले हैं। और ये एक कविता है जो किस पर आधारित है, किस पर बेस्ड है? पानी। पानी से रिलेटेड एक चैप्टर हम अपने इंग्लिश बुक में बज़वर्ड में भी पढ़ चुके हैं, द वाटर सीड, जिसमें वाटर की इम्पोर्टेंस के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि पानी हमारे लिए कितना ज़रूरी है। अब देखिए बच्चों, जब आप सुबह उठते हो तो सबसे पहले आप क्या करते हैं? ब्रश करते हैं, नहाते हैं। मम्मी जब रसोई में खाना बनाती हैं तो सब्जियां धोती हैं और खाना बनाने के लिए भी पानी का इस्तेमाल करती हैं। और इसके अलावा हम पानी से बहुत सारे काम करते हैं, कपड़े धोना, घर की सफाई करना, तो सुबह से लेकर रात तक सारे ही काम लगभग हम पानी की मदद से ही पूरे करते हैं। आप जानते हो प्यास लगने पर भी हम पानी पीते हैं, है ना। तो जो पानी है बच्चों, हमारी ज़िंदगी, हमारे लिए जीवन है। क्या है? जीवन, लाइफ है। और इस कविता में आपको पानी के महत्व के बारे में बताया गया है कि पानी जो है वो किस तरह से हम उसका क्या-क्या प्रयोग करते हैं। और आप जानते हैं ये जो पानी हम इस्तेमाल करते हैं कि ये कहाँ से आता है? आपने कभी सोचा है इस बारे में कि ये पानी हमें कहाँ से मिलता है? तो बच्चों, वो पानी हमें मिलता है नदी से, झरनों से, तालाब से, कुओं से, ठीक है। ये अलग-अलग पानी के स्रोत हैं। स्रोत है मतलब कि साधन है, ठीक है। ये अलग-अलग सोर्सेस ऑफ वाटर है। ये टॉपिक आपने अपनी प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ा होगा कि पानी हमें कहाँ-कहाँ से मिलता है। नदियों से मिलता है, तालाब से मिलता है, कुओं से मिलता है, ठीक है। और जो पानी है वो हमारे मनुष्य मतलब इंसानों के अलावा जानवरों के लिए भी ज़रूरी है। और पानी से क्या होता है, खेती होती है। अगर खेतों में पानी नहीं डाला जाए तो फसल नहीं उगेगी, है ना, और हमें खाने को खाना भी नहीं मिलेगा। तो चलिए अब हम इस कविता को पढ़ते हैं। कविता का नाम है पानी और कवि इसके कवि हैं, कवि कौन जिन्होंने कविता लिखी है, डॉक्टर श्री प्रसाद, ठीक है। कविता है पानी और कवि हैं डॉक्टर श्री प्रसाद। चलिए अब हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। आप यहाँ आज की डेट डालेंगे। मुंह धोऊंगा पानी से, मुन्ना बोला नानी से, प्यासे पानी पीते हैं, पानी से हम जीते हैं। तो देखो जो इसमें एक बच्चा है मुन्ना, वो अपनी नानी से क्या कह रहा है कि मैं पानी से क्या करूँगा, मुंह धोऊंगा। और प्यासे पानी पीते हैं। प्यासे, प्यासा कौन होता है, जिसे प्यास लगी होती है उसे कहते हैं प्यासा। और पानी से हम जीते हैं यानी पानी हमें जीवन देता है। जाने कब से पानी है, कितनी बड़ी कहानी है, कहीं ओस है बर्फ कहीं, पानी ही क्या भाप नहीं।
तो बच्चों, ये बताया गया है कि पानी के अलग अलग रूप होते हैं। जैसे पानी को आप फ्रिज में जमा दो तो क्या बन जाएगी? बर्फ़ जम बन जाएगी, है ना? लेकिन है तो वो पानी ही ना, अगर बर्फ़ को बाहर निकाल के रखोगे थोड़ी देर में वो पिघल जाएगा और फिर से क्या बन जाएगा? पानी बन जाएगा। और अगर आप पानी को गैस के ऊपर गर्म करो तो आप देखते हो उसमें से भाप निकलने लगती है, धुआँ उठने लगता है। और जैसे मान लो आपकी मम्मी कुछ बना रही हैं किसी बर्तन में और आप उस बर, उस बर्तन में पानी भी डाला और जब आप उसको ढक देते हो तो आप देखते हो जब मम्मी उस प्लेट को हटाती है तो उसके ऊपर छोटी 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 बूंदें जमा हो जाती हैं पानी की। तो वो जो भाप बनकर उड़ रहा है गरम गरम वो भी क्या होता है? पानी ही होता है। तो पानी के अलग अलग क्या होते हैं? रूप होते हैं। जाने कब से पानी है, यानी वो बच्चा अपनी नानी से कह रहा है कि पता नहीं पानी कितने ज़माने से है मतलब कितना पुराना है और कितनी बड़ी इसकी कहानी है और ज़रूर इसके पीछे कोई कहानी होगी। कहीं ओस है, ओस क्या होता है? जब आप सुबह सुबह उठोगे तो पत्ते जो होते हैं, पेड़ों के पत्ते, वो थोड़े थोड़े से गीले होते हैं और वही जो छोटी छोटी उसके ऊपर पानी की बूंदें होती हैं ना, उन्हें ओस कहते हैं। कभी आपको बहुत जल्दी अर्ली मॉर्निंग उठना होगा और इस तरह से आप देख सकते हो कि पत्तों के ऊपर क्या जमी होती है, ओस होती है। बर्फ़ कहीं, जैसे आपको बताया कि बर्फ़ भी जो है वो पानी ही होता है, पानी ही क्या भाप नहीं, भाप जो गर्म पानी से धुआँ निकलता है उसे भाप कहते हैं। सब रूपों में पानी है, ये क्या है, पानी के अलग अलग रूप हैं, मतलब कहीं पानी ठंडा होके जम गया तो कहीं भाप बनकर उड़ गया। सब रूपों में पानी है, कहता कहती ऐसा नानी है। तो नानी बच्चे को कह रही है कि ये जो बर्फ़ है वो भी पानी है और ये जो भाप है वो भी पानी है। नदियाँ बहती कल कल कल, झरने गाते छल छल छल, तालों में लहराता जल, कुओं में आता निर्मल। धरती पर जीवन लाया, खेत सींच कर लहराया, करता है यह कितने काम, कभी नहीं करता आराम। तो देखो बच्चों, यहाँ बताया गया है कि नदियाँ बहती कल कल कल, जो नदियाँ हैं वो लगातार उसमें पानी क्या होता है, बहता रहता है और कैसी आवाज़ आती है उसमें से, कल कल कल। झरने गाते छल छल छल। झरने आपने जो बच्चे किन्होंने कभी पहाड़ों के तरफ का जो एरिया है वो देखा होगा तो पहाड़ों में क्या होते हैं, पहाड़ों के बीच में से बर्फ़ जो है वो पिघल कर नीचे गिरती है और ऊपर से जब वो नीचे गिरता हुआ पानी होता है वो झरना होता है, ठीक है। तो झरने गाते छल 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 और उस गिरते हुए पानी से जो आवाज़ आती है वो छल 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 इस तरह से आवाज़ आती है और ऐसा लगता है कि झरना क्या कर रहा है, गाना गा रहा है। तो नदी है, नदी भी पानी का एक स्रोत है जिससे हमें पानी मिलता है और झरना, झरना भी पानी का एक स्रोत है, साधन है जिससे हमें पानी मिलता है। तालों में लहराता जल, ताल क्या होते हैं, ताल होते हैं तालाब। जो ताल हैं वो नदी और झरने से तो छोटे होते हैं, मतलब एक छोटी जगह में पानी होता है और उसमें जल क्या करता है, लहराता है।
कुएँ में आता निर्मल निर्मल मतलब कि साफ। कुएँ आपने देखे होंगे अपने गाँव वगैरह में, जो कुआँ है उसमें बाल्टी डाल के और रस्सी की मदद से पानी को खींचा जाता है और कुओं का जल कैसा होता है? जल यानी पानी, पानी को और क्या कहते हैं? जल, ठीक है। जल का मतलब पानी और पानी का अर्थ जल है। तो जो कुएँ जो कुएँ हैं उसमें कैसा जल होता है? निर्मल, ठीक है, साफ बिल्कुल। धरती पर जीवन लाया, तो धरती पर अगर पानी नहीं होगा तो बच्चों जीवन भी नहीं होगा। खेत सींच कर लहराया, सींचना क्या होता है? खेतों में पानी देना। जब किसान खेतों में फसल बोते हैं, बीज को बोते हैं, फिर उसमें वो हर रोज़ पानी डालते हैं, जिससे वो जो बीज हैं उसमें से नन्हे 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 पौधे निकलते हैं और फिर वो फसल उगती है, ठीक है। तो सींचना मतलब खेतों में पानी डालना। खेत सींच कर लहराया यानी कि खेत में जब आप पानी डालेंगे तभी क्या होगी, उसमें फसल होगी और फसल लहराएगी। करता है यह कितने काम, पानी से मैंने आपको बताया ही है कि कितने सारे काम होते हैं। कभी नहीं करता आराम, यानी पानी हमारे लिए कभी आराम नहीं करता और हमारे सारे काम लगातार करता रहता है। और इस कविता से आपको ये भी शिक्षा मिलती है कि जो पानी है जब हमारे इतने सारे काम करता है, हमारे लिए इतना ज़रूरी है, तो हमें उसे कभी भी बर्बाद नहीं करना है, पानी को बचाना है, ठीक है। अब इसके शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर हम कॉपी में करेंगे। चलिए तब उससे पहले मैं आपको ये अभ्यास कार्य बताती हूँ। मौखिक प्रश्न यानी आपको इनके उत्तर बोल के बताने हैं। प्यासा क्या पीता है? तो आप जानते हैं प्यासा पानी पीता है, जल पीता है। तालाब में क्या लहराता है? तो तालाब में जो है वो जल लहराता है, ठीक है। यहाँ लिखा है ना तालों में लहराता जल, ताल मतलब कि तालाब। मुन्ना किससे बात कर रहा है? तो मुन्ना नानी से बात कर रहा है, जैसे हमने दूसरी लाइन में ही पढ़ा था, मुन्ना बोला नानी से। और ये लिखित प्रश्न है, सही उत्तर पर सही लगाना है आपको। नदियाँ कैसे बहती हैं? तो यहाँ लिखा था कि नदियों से आवाज़ आती है कल कल कल, तो आप यहाँ कल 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 की ध्वनि में आप इस ऑप्शन को सही के निशान से लगाएंगे। कौन खेतों को सींच कर लहराता है? तो खेतों को सींचता कौन है? जल, तो आप यहाँ जल के ऊपर निशान लगाएंगे। झरने छल छल करके क्या करते हैं? तो यहाँ लिखा था कि झरने गाते छल छल छल, तो इसका मतलब झरने छल छल करके गाते हैं, ठीक है। तो इस कविता के अनुसार आप इसमें निशान लगाएंगे और कविता को अच्छे से दो बार आपको पढ़ना है, समझना भी है। उसके बाद में आपको कॉपी में एक कार्य करना है। इसका पाठ परिचय, शब्दार्थ व वाक्य प्रयोग आप आज की डेट में कॉपी में करेंगे बच्चों। मैं आपको समझाती हूँ। ये पाठ ग्यारह पानी लिखेंगे और पाठ परिचय। इस कविता में हम पानी के उपयोग, उपयोग यानी इस्तेमाल, अलग अलग रूप, जैसे हमने पढ़ा कि पानी बर्फ़ है, पानी भाप भी है, व साधनों के बारे में पढ़ेंगे। साधन मतलब वो पानी कहाँ से मिलता है, नदी, कुएं, झरने, ठीक है। तो ये सब पानी मिलने के साधन हैं। तो आप इसे पाठ परिचय में लिखेंगे। उसके बाद है आपका शब्दार्थ व वाक्य। शब्दार्थ यानी शब्दों के अर्थ, और उसका एक वाक्य भी हम बनाते हैं, है ना।
ताल, ताल क्या होता है? तालाब। तो इसका वाक्य मैंने लिखा है, ताल में पानी बहुत कम था। आप कुछ भी लिख सकते हैं कि ताल में मछलियाँ तैर रही थी, ताल में मेंढक था, ठीक है, अपने मन से भी कोई वाक्य बना सकते हैं। निर्मल, निर्मल यानी साफ। गंगा नदी का जल बहुत निर्मल है। आप जानते हैं एक पवित्र नदी है हिंदुओं की गंगा, और उसका जल क्या है? बहुत निर्मल है, साफ है। प्यासा, जिसे प्यास लगी है। प्यासा कौवा इधर उधर पानी ढूंढ रहा था। जल, जल क्या होता है? पानी। वाक्य, हमें जल बर्बाद नहीं करना चाहिए, बर्बाद यानी खराब करना। पांचवा आपका शब्द है धरती। धरती क्या होती है? जमीन। वाक्य, यह धरती बहुत उपजाऊ है। उपजाऊ यानी जिसके ऊपर अच्छी सी फसल उग सकती है, ठीक है, वो होती है उपजाऊ। हमने ईवीएस में इसके बारे में पढ़ा था, फर्टाइल लैंड, ठीक है। सींचना, सींचना खेतों में पानी देना। वाक्य, किसान खेतों को सींचता है। तो बहुत आसान सा काम है, आपको बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग सी ये कविता आपने पढ़ी है। कविता पढ़ के ये शब्दार्थ, वाक्य प्रयोग व पाठ परिचय अपनी कॉपी में याद करके लिखने हैं। तो यही आपका आज का होमवर्क है बच्चों। धन्यवाद।